लो आ गया पेपर से पहले paper UP triple S C PET 2022 exam हुआ आसान, अब AVTAR.STUDY के साथ। साथियों, मैं हूं PAL PRAVEEN और आज के वीडियो में बात करेंगे UPSSSC PET 2022 exam की MOCK TEST की। इस वीडियो के माध्यम से 50 महत्वपूर्ण क्वेश्चन कवर करेंगे जो आपके एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आप सभी लोग वीडियो को पूरा देखिएगा और वीडियो को शेयर करिएगा। जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप सभी लोग चैनल को भी सब्सक्राइब करिएगा। तो आइए मित्रों, शुरुआत करते हैं MOCK TEST 1 की। आज का पहला प्रश्न है, भारत में शासन करने वाले दिए गए शासकों का कालक्रमानुसार सही क्रम क्या है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके एग्जाम के लिए, तो सभी लोग एक बार वीडियो को शेयर कर दीजिए, लाइक कर दीजिए। दिए गए शासकों का कालक्रमानुसार सही क्रम क्या है? यहाँ पर रहे मित्रों आपके ऑप्शन, आप सभी को बताना है कि इसमें से कौन सा ऑप्शन सही है। ठीक है, राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी। सबसे पहले आपके इल्तुतमिश आते हैं, फिर उसके बाद अलाउद्दीन खिलजी, फिर शेर शाह सूरी और फिर आपके आते हैं चौथे नंबर पर आपके अकबर आते हैं। पहले नंबर पर आपके पहले नंबर पर आपके आएंगे। ठीक है, यहाँ पर आपका दे रखा है वी ऑप्शन, इस पॉइंट को आपने बहुत अच्छे से याद रखना है। अगला ऑप्शन है, निम्न में से कौन से संत शिवाजी के समकालीन थे? मोस्ट इंपोर्टेंट कौन सा है, कौन से संत शिवाजी के समकालीन थे? राइट आंसर है option number A Tukaram. Tukaram Shivaji के समकालीन थे, अपनी याद रखना है। और जिन लोगों ने अभी तक क्लास को शेयर नहीं किया तो आप सभी लोग एक बार क्लास को शेयर कर दीजिए और वीडियो को भी लाइक कर दीजिए। अगला ऑप्शन है, कौन सा कूट गलत है? मित्रों यहाँ पर बताना है कि कूट कौन सा गलत है। झांसी लक्ष्मीबाई से संबंधित है, लखनऊ बेगम हजरत महल से, फैजाबाद लियाकत अली या फिर जगदीशपुर वीर कुंवर सिंह। ठीक है, यहाँ पर हमारा गलत हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। फैजाबाद जो संबंधित है किससे संबंधित है? ये मौलवी अहमदुल्ला से संबंधित है। किससे मित्रों? मोहम्मद मौलवी अहमदुल्ला से संबंधित है। इस पॉइंट को आपने याद रखना है। अगला ऑप्शन है, बंगाल के प्रथम गवर्नर जनरल कौन थे? मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है आपके एग्जाम के लिए, सभी लोग कमेंट बॉक्स में छाप दीजिएगा बंगाल के प्रथम governor general. Right answer Lord Warren Hasting. ठीक है, लॉर्ड वारेन हेस्टिंग ये बंगाल के प्रथम गवर्नर जनरल थे। अगला ऑप्शन है, चरक संहिता संबंधित है। सभी प्रश्न बहुत ही इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम UPSSSC PET के लिए, तो आप सभी लोग वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आ रही तो वीडियो को शेयर करिएगा और चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर करिएगा। ठीक है, चरक संहिता की बात करें तो चरक संहिता किससे संबंधित है? सही आंसर है इसका ऑप्शन नंबर बी, चिकित्सा से। ठीक है, चरक संहिता चिकित्सा से संबंधित है।
अगला ऑप्शन है, जनवरी 1931 में महात्मा गांधी की जेल से रिहाई के बाद कांग्रेस नेताओं ने भविष्य की कार्रवाई की योजना बनाने के लिए मुलाकात की थी। तो भविष्य की कार्रवाई की योजना बनाने के लिए कहाँ पर मुलाकात की थी? सूरत, इलाहाबाद, लाहौर या फिर कलकत्ता? राइट आंसर है इलाहाबाद में, ठीक है। जो कांग्रेस के नेता थे, ठीक है, कांग्रेस के नेताओं ने भविष्य की कार्रवाई के लिए योजना बनाने के लिए, सॉरी ऑप्शन नंबर बीस का राइट आंसर इलाहाबाद में, ठीक है। कहाँ पर इसकी की थी मित्रों? इलाहाबाद में। राइट आंसर रहेगा इसका ऑप्शन नंबर बी, इलाहाबाद में भविष्य की योजना बनाने के लिए मुलाकात की थी। अगला ऑप्शन है, साइमन कमीशन किस वर्ष भारत में पहली बार आया? मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है। साइमन कमीशन की अगर बात करें तो भारत में पहली बार कब आया था? राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी 1928 में, ठीक है। 1928 में साइमन कमीशन पहली बार भारत में आया था। अगला ऑप्शन है, स्वदेशी और बहिष्कार आंदोलन किस स्वतंत्रता संग्राम के अंतर्गत हुआ था? स्वदेशी और बहिष्कार आंदोलन किस स्वतंत्रता संग्राम के अंतर्गत हुआ था? राइट आंसर है इसका ऑप्शन नंबर सी, ठीक है, बंगाल विभाजन के अंतर्गत स्वदेशी और बहिष्कार आंदोलन हुआ था। इस पॉइंट को आपने बहुत अच्छे से याद रखना है। अगला ऑप्शन है, इनमें से किसने भारत के अंड ओल्ड मैन के नाम से जाना जाता है? इनमें से किसे भारत के अन्य ओल्ड मैन के नाम से जानते हैं? आप सभी लोग कमेंट बॉक्स में छाप दीजिएगा, ठीक है। राइट आंसर है इसका ऑप्शन नंबर ए, दादा भाई नौरोजी को, ठीक है। दादा भाई नौरोजी को अंड ओल्ड के नाम से जाना जाता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके एग्जाम के लिए, तो सभी लोग एक बार वीडियो को शेयर कर दीजिए, लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। अगला ऑप्शन है, भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन के संदर्भ में हिंदू महाकाव्य महाभारत को फिर से बनाने वाला एक व्यंग्य उपन्यास द ग्रेट इंडियन नॉवेल के लेखक निम्नलिखित में से कौन है जो भारतीय संसद के सदस्य भी हैं? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप सभी लोग कमेंट बॉक्स में छाप दीजिएगा, ठीक है। राइट आंसर रहेगा इसका मित्रों option number D Shashi Tharoor, ठीक है। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर है। आप सभी लोगों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट क्लास होने वाली है। राइट आंसर है option number D Shashi Tharoor. अगला ऑप्शन है, भारतीय उद्योग परिसंघ का उपाध्यक्ष निम्न में से किसे चुना गया? भारतीय उद्योग परिसंघ का उपाध्यक्ष किसको नियुक्त किया गया है? उपाध्यक्ष की अगर बात करें तो संजीव पुरी को, ठीक है, संजीव पुरी को भारतीय उद्योग परिसंघ का उपाध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है। मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है। अगला ऑप्शन है, हाल ही में किस व्यक्ति ने ब्रिटेन के प्रधानमंत्री पद से इस्तीफा दे दिया है? ब्रिटेन के प्रधानमंत्री के पद से किसने इस्तीफा दे दिया है? राइट आंसर है option number C Boris Johnson, ठीक है। बोरिस जॉनसन ने ब्रिटेन के प्रधानमंत्री के पद से हाल ही में इस्तीफा दिया है। इस पॉइंट को आपने नोट करना है। अगला ऑप्शन है, जापान के वह पूर्व प्रधानमंत्री कौन थे जिनकी जापान के नारा शहर में चुनावी भाषण देने के दौरान गोली मारकर हत्या कर दी गई?
जापान के नारा शहर में चुनावी भाषण देने के दौरान गोली मारकर हत्या कर दी गई। राइट आंसर है इसका मित्रों option number D, Shinzo Abe. Shinzo Abe की गोली मारकर हत्या कर दी गई और जापान के कहां पर? नारा शहर में। ये पॉइंट आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में आपसे यहाँ से क्वेश्चन पूछ सकता है कि शिंजो अबे की गोली मारकर हत्या किस शहर में की गई, तो जापान के, ठीक है, जापान के नारा शहर में शिंजो अबे की गोली मारकर हत्या कर दी गई है। अगला ऑप्शन है, किस देश ने तमिलनाडु के कुंडल कुंडनकुलम परमाणु ऊर्जा संयंत्र के लिए तकनीक की आपूर्ति के लिए समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? राइट आंसर रूस के साथ, ठीक है, रूस के साथ कुंडनकुलम परमाणु ऊर्जा संयंत्र के लिए तकनीकी आपूर्ति के साथ समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं। अगला ऑप्शन है, किस देश ने बरोआ माइट नामक संभावित विनाशकारी परजीवी प्लेग को रोकने के लिए लाखों मधुमक्खियों को मार दिया था? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, किस देश ने किस देश ने विनाशकारी परजीवी प्लेग को रोकने के लिए लाखों मधुमक्खियों को मार दिया था? सही आंसर है option number B option number C Australia देश ने। किसने? ऑस्ट्रेलिया देश ने लाखों मधुमक्खियों को फ्लेग को रोकने के लिए मार दिया था, ठीक है, परजीवी फ्लेग को रोकने के लिए लाखों मधुमक्खियों को ऑस्ट्रेलिया ने मार दिया था। अगला ऑप्शन है, हाल ही में किस देश ने भीषण सूखे को देखते हुए पो नदी के नज़दीक पांच उत्तरी क्षेत्रों में आपातकाल की घोषणा कर दी है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, किस देश ने, ठीक है, किस देश ने भीषण सूखे को देखते हुए पो नदी के नज़दीक आपातकाल की घोषणा कर दी है? ठीक है, राइट आंसर है इसका option number A Italy. Italy में पो नदी के पास जो क्षेत्र पड़ता है वहां पर आपातकाल की घोषणा कर दी गई है। कभी कभी एग्जाम में आपसे यहाँ से क्वेश्चन पूछेगा कि पो नदी किस देश में स्थित है, ठीक है, जो आपकी पो नदी है ये कहाँ पर स्थित है? आपकी इटली देश में स्थित है। इस पॉइंट को आपने बहुत अच्छे से याद रखना है। अगला प्रश्न है, ऑपरेशन नार्कोस किस सुरक्षा बल से संबंधित है जिसके तहत नशीले पदार्थों की तस्करी के खिलाफ एक महीने का अखिल भारतीय अभियान जून 2022 में शुरू किया गया था? आप सभी लोग कमेंट बॉक्स में छाप दीजिएगा। राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी रेलवे सुरक्षा बल, ठीक है, रेलवे सुरक्षा बल के द्वारा शुरू किया गया है। अगला ऑप्शन है, भारतीय मूल के ब्रिटिश नेता ऋषि सुनक ने 5 जुलाई 2022 को किस पद से इस्तीफा दिया है? भारतीय मूल के ब्रिटिश नेता ऋषि सुनक ने 5 जुलाई 2022 को किस पद से इस्तीफा दिया है? राइट आंसर है इसका ऑप्शन नंबर वी वित्त मंत्री, ठीक है, वित्त मंत्री के पद से इन्होंने इस्तीफा दिया है। अपनी देखना है, मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न है। अगला ऑप्शन है, हाल ही में किस देश के सत्रहवें राष्ट्रपति के रूप में जूनियर फर्डिनेंड मार्कोस ने शपथ ग्रहण की?
सभी लोग कमेंट बॉक्स में छाप दीजिएगा किस देश के राष्ट्रपति है जूनियर फर्डिनेंस मार्कोस, और इन्होंने सत्रहवें राष्ट्रपति के रूप में सत्रह नंबर के राष्ट्रपति बने हैं, उसके रूप में शपथ ग्रहण की है और किस देश के हैं? सही आंसर है फिलीपींस देश के मित्रों है। सत्रहवें नंबर के राष्ट्रपति के रूप में इनको नियुक्त किया गया है। अगला ऑप्शन है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने प्रदेश की महिलाओं के लिए नारी को नमन योजना शुरू की है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, नारी को नमन, ठीक है, नारी को नमन योजना किस राज्य सरकार के द्वारा चलाई गई है? सही आंसर है Himachal Pradesh, option number C इसका राइट आंसर है। हिमाचल प्रदेश सरकार के द्वारा नारी को नमन योजना को शुरू किया गया है। अगला ऑप्शन है, मूसी नदी निम्नलिखित में से किस नदी की सहायक नदी है? जो मूसी नदी है मित्रों, ये किस नदी की सहायक नदी है? आप सभी लोग कमेंट बॉक्स में छाप दीजिएगा। मूसी नदी किस नदी की सहायक नदी है? सही आंसर है इसका ऑप्शन नंबर ए, ठीक है, कृष्णा। ये किसकी सहायक नदी है? ये कृष्णा नदी की सहायक नदी है, आपने याद रखना है। मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न है आपके एग्जाम के लिए। अगला प्रश्न है, नागार्जुन सागर बांध किस नदी पर बनाया गया है? नागार्जुन सागर बांध की बात कर, बात करें तो इसको किस नदी पर बनाया गया है? राइट आंसर है कृष्णा नदी पर, ठीक है, कृष्णा नदी पर नागार्जुन सागर बांध को बनाया गया है। मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है। अगला प्रश्न है, सलाल पनबिजली परियोजना किस नदी पर स्थित है? सलाल, मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, सलाल पनबिजली परियोजना किस नदी पर स्थित है? राइट आंसर है इसका ऑप्शन नंबर सी, चिनाब नदी पर। किस नदी पर स्थित है मित्रों? ये चिनाब नदी पर स्थित है, आपने याद रखना है। सलाल पनबिजली परियोजना सलाल नदी पर स्थित है। अगला प्रश्न है, दुनिया का सबसे बड़ा महाद्वीप महाद्वीपीय शेल्फ कौन सा है? दुनिया का सबसे बड़ा महाद्वीपीय शेल्फ कौन सा है? आप सभी लोग कमेंट बॉक्स में छाप दीजिएगा। और जिन लोगों ने अभी तक क्लास को शेयर नहीं किया तो आप सभी लोग क्लास को शेयर कर दीजिए, क्लास को लाइक कर दीजिए और कमेंट बॉक्स में हमको ज़रूर बताइएगा कि आपको हमारा UPSSSC PET 2022 का जो MOCK TEST है आपको कैसा लगा, कमेंट बॉक्स में हमको ज़रूर बताइएगा। और आप सभी लोग एग्जाम में जाने से पहले इस MOCK TEST को ज़रूर देख कर जाइएगा, क्योंकि यहाँ से प्रश्न आपके एग्जाम में पक्का बनेंगे, ठीक है। दुनिया का सबसे बड़ा महाद्वीपीय शेल्फ की अगर हम बात करें तो कौन सा हो जाएगा? ठीक है, आर्कटिक महासागर का साइबेरियाई शेल्फ, ठीक है, आर्कटिक महासागर का साइबेरियाई शेल्फ ये दुनिया का सबसे बड़ा महाद्वीपीय शेल्फ होता है। अगला ऑप्शन है, वसंत विषुव होता है। वसंत विषुव की बात करें तो वसंत विषुव होता है, वसंत विषुव की बात करें तो 21 मार्च को वसंत विषुव होता है। इस पॉइंट को आपने मोस्ट इंपॉर्टेंट याद करके रखना है, ठीक है, 21 मार्च को वसंत विषुव होता है। अगला ऑप्शन है, भारत के बजट से संबंधित एनआईपी जिसे दिसंबर 2019 में भारत के केंद्रीय वित्त मंत्री द्वारा घोषित किया गया था, का पूर्ण रूप क्या है? मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, सभी लोग कमेंट बॉक्स में छाप दीजिएगा। एनआईपी दिसंबर 2019 में भारत के केंद्रीय वित्त मंत्री द्वारा घोषित किया गया था, का पूर्ण रूप क्या है? इसके पूर्ण रूप की बात करें तो इसका पूर्ण रूप क्या है? राइट आंसर है option number D, national infrastructure pipeline. ठीक है, ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर है। अगला ऑप्शन है, किसके बढ़ने के फलस्वरूप निजी निवेश में वृद्धि की अधिक संभावना होती है? किसके बढ़ने के फलस्वरूप निजी निवेश में वृद्धि की अधिक संभावना होती है? सही आंसर है इसका ऑप्शन नंबर, आप सभी लोग कमेंट बॉक्स में छाप दीजिएगा जल्दी से। क्वेश्चन नंबर 27 है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, नई पूंजी पर अनुमात अनुमति प्राप्त। ठीक है, नई पूंजी पर अनुमति प्राप्त। अगला ऑप्शन है, बैंक दर का अर्थ है। मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 28 है, बैंक दर का क्या अर्थ है? राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, देश के केंद्रीय बैंक द्वारा ली जाने वाली आधिकारिक ब्याज दर। ठीक है, बैंक दर का यही उद्देश्य होता है, देश के केंद्रीय बैंक द्वारा ली जाने वाली आधिकारिक ब्याज दर। अगला ऑप्शन है एनवी एनबीएफसी और एमएफआई के लिए व्यक्तिगत ऋणों हेतु न्यूनतम और अधिकतम ब्याज दर के बीच अधिकतम अनुमेय अंतर है। आप सभी लोग कमेंट बॉक्स में बताइएगा, एनबीएफसी एमएफआई के लिए व्यक्तिगत ऋणों हेतु न्यूनतम और अधिकतम ब्याज दर के बीच अधिकतम अनुमेय अंतर कितना होता है? अधिकतम अनुमेय अंतर की अगर हम बात करें तो यहाँ पर 4% से अधिक नहीं हो सकता। ठीक है, ये 4% से अधिक नहीं होता। राइट आंसर है इसका ऑप्शन नंबर बी। अगला ऑप्शन है, भारत में आर्थिक सुधार 1991 के दौरान प्रधानमंत्री कौन थे? 1991 के दौरान भारत के प्रधानमंत्री कौन थे? क्वेश्चन नंबर 30 बहुत ही इंपॉर्टेंट है। राइट आंसर है इसका option number A, PV Narasimha Rao. ठीक है, पीवी नरसिम्हा राव 1991 के दौरान यानी आर्थिक सुधार 1991 के दौरान भारत के प्रधानमंत्री थे। अगला ऑप्शन है, हिंदू उत्तराधिकारी अधिनियम 1956 के अनुसार बिना वसीयत मर जाने वाली हिंदू महिला की संपत्ति पर पहला अधिकार निम्न में से किसका होगा? ठीक है, राइट आंसर होगा, पहले अधिकार की बात करें तो उसके पति का पहला अधिकार होगा, आपने याद रखना है। मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है आपके एग्जाम के लिए, तो आप सभी लोग वीडियो को शेयर कर दीजिएगा क्योंकि आज की ये वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है, बहुत ही खास होने वाली है, सभी लोग शेयर कर दीजिएगा। अगला ऑप्शन है, निम्न में से किसे संविधान की कुंजी की संज्ञा दी गई है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, संविधान की कुंजी की संज्ञा किसे दी गई है? ठीक है, कुंजी की संज्ञा किसको दी गई है?
क्वेश्चन नंबर बत्तीस है, राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, उद्देशिका को। ठीक है, उद्देशिका को संविधान की कुंजी की संज्ञा दी गई है। अगला ऑप्शन है, भारत के संविधान में इनमें से क्या राज्य सूची में सम्मिलित नहीं है? भारत के संविधान में इनमें से क्या राज्य सूची में सम्मिलित नहीं है? राज्य सूची में क्या चीज सम्मिलित नहीं है? दंड प्रक्रिया संहिता। ठीक है, ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर है, दंड प्रक्रिया संहिता संविधान सूची में सम्मिलित नहीं है। अगला ऑप्शन है, निम्नलिखित में से क्या भारतीय संविधान की मुख्य विशेषता नहीं है? ऑप्शन है अर्धसंघीय संरचना, प्रतिबद्ध न्यायतंत्र, शक्तियों का वितरण, निम्नलिखित संविधान और संविधान को सर्वोच्चता। राइट आंसर है इसका ऑप्शन नंबर वी। ठीक है, प्रतिबद्ध न्यायतंत्र, प्रतिबद्ध न्यायतंत्र संविधान की मुख्य व्यवस्था नहीं है। अगला ऑप्शन है, प्रधानमंत्री अन्नदाता आय संरक्षण अधिनियम में डैश घटक है जो सरकारी कृषि उपज की कीमत और दक्षता के लिए नीति भंडारण में अपव्यय और रिसाव को कम करने और वित्तीय लाभ कमाने के लिए तर्कसंगत व्याख्या करता है। सभी लोग कमेंट बॉक्स में बताइएगा वह क्या है, दो, तीन, पाँच या फिर आठ। राइट आंसर इसका ऑप्शन नंबर वी। ठीक है, तीन, तीन तरह की तर्कसंगत व्याख्या को करता है। अगला ऑप्शन है, अपशिष्ट जल उपचार की प्रक्रिया को सामान्यतः डैश उपचार कहा जाता है। अपशिष्ट जल उपचार की प्रक्रिया को सामान्यतः डैश उपचार कहा जाता है। राइट आंसर है इसका ऑप्शन नंबर, ठीक है, डी, सीवेज। क्या कहता है, कहा जाता है मित्रों? सीवेज उपचार कहा जाता है। अगला ऑप्शन है, दाब बढ़ने पर पदार्थ का क्वथनांक हो जाता है। मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, अगर दाब बढ़ाया जाता है तो पदार्थ का क्वथनांक कैसा हो जाता है? सही आंसर है इसका ऑप्शन नंबर सी, पहले कम और फिर अधिक। जब किसी भी वस्तु का, जब किसी भी पदार्थ का दाब बढ़ाया जाता है तो सबसे पहले उसका क्वथनांक कम होता है और उसके बाद क्वथनांक उसका बढ़ जाता है। अगला ऑप्शन है द्वारम वेंकट स्वामी, ठीक है, द्वारम वेंकट स्वामी नायडू निम्नलिखित में कौन सा संगीत वाद्य यंत्र बजाया करते थे? द्वारम वेंकट स्वामी नायडू निम्नलिखित में कौन सा संगीत वाद्य यंत्र बजाया करते थे? राइट आंसर है वायलिन। ठीक है, यहाँ पर राइट आंसर होगा मित्रों क्वेश्चन नंबर ए, यहाँ पर वायलिन होगा। आप सभी लोग कमेंट बॉक्स में छाप दीजिएगा और जिन लोगों ने क्लास को शेयर नहीं किया तो आप सभी लोग शेयर कर दीजिए। तो क्या बजाते थे मित्रों भाई? वायलिन बजाते थे, आपने याद रखना है। अगला ऑप्शन है, किसको विशिष्ट ऊष्मा सबसे ज्यादा होती है? किसकी? ठीक है, ऑप्शन नंबर यहाँ पर उनतालीस है क्वेश्चन नंबर, और क्वेश्चन नंबर उनतालीस की है किसकी विशिष्ट ऊष्मा सबसे ज्यादा होती है?
राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, ठीक है, जल की। जल की जो विशिष्ट ऊष्मा होती है मित्रों वह बहुत ही ज़्यादा होती है। क्वेश्चन नंबर उनतालीस का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए। अगला ऑप्शन है, निम्नलिखित में क्या निष्फल भूमि का एक मुख्य कारण है? निम्नलिखित में क्या निष्फल भूमि का एक मुख्य कारण है? आप सभी लोग बताइएगा, निम्नलिखित में क्या निष्फल भूमि का एक मुख्य कारण है? राइट आंसर है इसका ऑप्शन नंबर डी, मृदा अपरदन। ठीक है, मृदा अपरदन, इस पॉइंट को आपने याद रखना है, मृदा अपरदन, अपरदन, इस पॉइंट को आपने बहुत अच्छे से याद रखना है। सभी लोग एक बार वीडियो को शेयर कर दीजिए, लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। अगला ऑप्शन है, गढ़वाल में रैनी गांव, गढ़वाल में रैनी गांव 1970 में हुए किस पर्यावरण आंदोलन के लिए मशहूर है? गढ़वाल में रैनी गांव 1970 में हुए किस पर्यावरण संरक्षण के लिए मशहूर है? राइट आंसर इस सभी लोग देंगे इसका मित्रों, रैनी गांव किस पर्यावरण संरक्षण, संरक्षण के लिए मशहूर है? राइट आंसर है इसका ऑप्शन नंबर सी, चिपको आंदोलन। ठीक है, किसके लिए संबंधित है? चिपको आंदोलन के लिए संबंधित है। अगला ऑप्शन है, वेलूर मठ कहाँ स्थित है? वेलूर मठ की अगर बात करें तो वेलूर मठ कहाँ स्थित है? सही आंसर है इसका ऑप्शन नंबर एक, कोलकाता में। ठीक है, वेलूर मठ आपका कोलकाता में स्थित है। इस पॉइंट को आपने बहुत अच्छे से याद रखना है। अगला ऑप्शन है, उस पड़ोसी राष्ट्र की पहचान करें जिसके साथ भारत अपनी सबसे लंबी सीमा साझा करता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सबसे लंबी सीमा किसके साथ साझा करता है? तो सबसे लंबी साझा जो सीमा करता है मित्रों वह किसके साथ? बांग्लादेश के साथ साझा करता है। अगर पूछे भारत सबसे कम सीमा किसके साथ साझा करता है तो मैं मित्रों आपका अफगानिस्तान हो जाएगा। अफगानिस्तान के साथ सबसे कम सीमा साझा करता है भारत, आपने याद रखना है। अगला ऑप्शन है, धमेक का स्तूप किस काम की वास्तुकला का सर्वोच्च उदाहरण है? धमेक का स्तूप किस काम की वास्तुकला का सर्वोच्च उदाहरण है? क्वेश्चन नंबर 44 का, ठीक है, राइट आंसर है ऑप्शन नंबर वी, गुप्त काल का। किसका प्रसिद्ध है मित्रों? वास्तुकला सर्वोच्च का उदाहरण है गुप्त काल का। इस पॉइंट को आप बहुत अच्छे से याद रखेंगे। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में कौन भारत के पहले ग्रेमी पुरस्कार विजेता है? आप सभी लोग बताइएगा, भारत के पहले ग्रेमी पुरस्कार विजेता कौन है? ग्रेमी पुरस्कार विजेता इनका नाम है Pandit Ravishankar. Option number D इसका राइट आंसर है, पंडित रविशंकर भारत के पहले ग्रेमी पुरस्कार विजेता हैं। अगला ऑप्शन है, निम्न में से किस देश को थंडर ड्रैगन की भूमि के नाम से जाना जाता है? किस देश को थंडर ड्रैगन की भूमि के नाम से जाना जाता है?
राइट आंसर है ऑप्शन नंबर वी, भूटान को। ठीक है, भूटान देश को थंडर ड्रैगन की भूमि के नाम से जाना जाता है, आपने याद रखना है। अगला ऑप्शन है, निम्न में किस स्थान पर अजंता एलोरा की गुफाएं स्थित हैं? मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, अजंता और एलोरा की गुफाएं किस स्थान पर स्थित हैं? बेंगलुरु, औरंगाबाद, दिल्ली या फिर लखनऊ। राइट आंसर है इसका ऑप्शन नंबर वी, औरंगाबाद में। ठीक है, कहां पर स्थित है? औरंगाबाद में अजंता एलोरा की गुफाएं स्थित हैं। अगला ऑप्शन है, केंद्र शासित प्रदेश लक्षद्वीप की आधिकारिक भाषा निम्न में से क्या है? केंद्र शासित प्रदेश है लक्षद्वीप और इसकी आधिकारिक भाषा की बात करें तो इसकी आधिकारिक भाषा क्या है? राइट आंसर है ऑप्शन नंबर वी, मलयालम। ठीक है, केंद्र शासित प्रदेश है आपका लक्षद्वीप और इसकी आधिकारिक भाषा क्या है? मलयालम। इस पॉइंट को आपने याद रखना है। केंद्र शासित प्रदेश की अगर बात करें तो भारत के अंदर कुल कितने केंद्र शासित हैं? तो वर्तमान में कुल आठ केंद्र शासित हैं। कुल राज्य की बात करें तो कुल राज्य कितने हैं भारत के अंदर? ठीक है, अट्ठाईस राज्य हैं। इस पॉइंट को आपने बहुत अच्छे से याद रखना है। अगला ऑप्शन है, हेमिस गोप्पा नामक मठ कहाँ स्थित है? हेमिस गोप्पा नामक मठ कहाँ स्थित है? राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, लद्दाख में। ठीक है, कहाँ पर स्थित है? लद्दाख में हेमिस गोप्पा नामक मठ स्थित है, आपने याद रखना है। मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न है आपके एग्जाम के लिए। अगला ऑप्शन है, संयुक्त राष्ट्र अमेरिका का राष्ट्रीय खेल क्या है? संयुक्त राष्ट्र अमेरिका का राष्ट्रीय खेल क्या है? मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है आपके एग्जाम के लिए। कमेंट बॉक्स में आप सभी लोग बताइएगा कि भारत का राष्ट्रीय खेल क्या है। ठीक है, भारत का राष्ट्रीय खेल क्या है आप सभी लोग कमेंट बॉक्स में छाप दीजिएगा। और अमेरिका के राष्ट्रीय खेल की अगर हम बात करें तो अमेरिका का क्या हो जाता है मित्रों? बेसबॉल, ये अमेरिका का राष्ट्रीय खेल है। ये थे मित्रों आपके UPSSSC PET exam 2022 से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्न। आज का MOCK TEST बना है। इसी तरह आने वाले सात आठ दिनों में हम आपको MOCK TEST कराते रहेंगे जो आपके एग्जाम UPSSSC PET exam के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आप सभी लोग वीडियो को शेयर करिएगा और वीडियो अगर आपको पसंद आई है, हमारा कंटेंट आपको पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करें और कमेंट करें, चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।